हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। तो अभी जो हम पढ़ रहे थे वो थे external photo electric effect detector. क्या थे? External photo electric effect detector. ठीक है, हम अब तक ये पढ़ रहे थे और इसी में ही हमने पता है क्या क्या पढ़ा है। पहला तो जो पढ़ा था वो था photodiode, देखो याद करो, ठीक है। दूसरा क्या था हमारा, था सोलर सेल। हमने अब तक दो ही पढ़े हैं, ठीक है। इसमें जो नेक्स्ट आता है वो आता है आपका P I N photodiode. क्या आता है? P I N photodiode, ठीक है। और जो फोर्थ है वो है आपका एवलांच photodiode, ठीक है। क्या है? Avalanche photodiode. उसके बाद आपके एक दो और हैं, ठीक है। तो हमने ये दो कवर कर चुके हैं। यहाँ पर जो आपका photodiode यूज़ किया गया था वो था आपका पी एन photodiode, ठीक है। हमने यही तो किया था, उसमें एक आपका पी टाइप सेमीकंडक्टर लिया था, एक एन टाइप सेमीकंडक्टर लिया था, ठीक है। वहाँ पर आपका एक डिप्लीशन रीजन बना था, हम फोटोन इंसिडेंट करा रहे थे, इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हो रहे थे, और वहाँ पर अगर आप ये कोई लोड रेजिस्टेंस लगाते हैं तो वहाँ पर एक करंट जनरेट होती है। यही था आपका सिंपली एक photodiode, उसको बोलते हैं पीएन जंक्शन photodiode, ठीक है। तो जो आज हम स्टडी करने जा रहे हैं वो है आपका पी I N photodiode, और इसको कई बार पिन photodiode भी बोलते हैं, ठीक है। तो आज का आपका पहला टॉपिक है वो है पी I N photodiode, ठीक है। तो भैया इसमें सीधी सी बात है, देखो हमने क्या पढ़ा था पी एन, अब देखो पी भी है एन भी है, लेकिन इसमें एक एक्स्ट्रा टर्म है एन आई। क्या है? आई। तो आई का क्या मतलब हो सकता है, एक बार सोच के देखो। सोच लिया? तो भाई आपका आई का जो सीधा सा मतलब है वो है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, एक पी टाइप सेमीकंडक्टर लेते हैं, एक एन टाइप सेमीकंडक्टर ले लेते हैं, और उसके अंदर जो सैंडविच करेंगे वो करेंगे एक आई रीजन। कैसे? हमने ले लिया है आपका एक पी रीजन, ठीक है, और एक ले लिया है आपका एन टाइप सेमीकंडक्टर, ठीक है, और उसके बीच हम एक सैंडविच करेंगे आई, मतलब इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। ये हो गया आपका पी रीजन, ये हो गया आई और ये हो गया आपका एन। ठीक है, अब भैया बात ये है कि हमने ये आई क्यों किया, बड़ा मुद्दा यही है कि ये जो आई है इंट्रिंसिक रीजन है वो हमने यहाँ पर सैंडविच क्यों किया। देखो तो भाई जो हम photodiode स्टडी कर रहे हैं उसमें हम क्या चाहते हैं कि जो आपका फोटोन है, ठीक है, जिसकी एनर्जी एच न्यू है, वो आपका वेरी करता है। ज़रूरी नहीं कि वो आपका ये उसके जैसे आप सेमी सिलिकॉन सेमीकंडक्टर का पीएन जंक्शन बनाते हैं तो उसका जो बैंड गैप एनर्जी होता है वो 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। तो ज़रूरी नहीं कि इस फोटोन का एनर्जी भी इतना ही हो, उससे कम ज़्यादा भी हो सकता है। मान लीजिए हमारा कोई ऐसी एप्लीकेशन है जिसमें हमारा इससे कुछ लेस भी चाहिए, उससे कुछ ज़्यादा भी चाहिए, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें इसका जो ये वाला क्या डिप्लीशन रीजन की जो विड्थ है वो हमें बढ़ानी पड़ेगी। ठीक है, तो जो डिप्लीशन रीजन की विड्थ बढ़ाने के लिए हमने ये वाला काम किया है, एक इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर को हमने यहाँ पर एक सैंडविच कर दिया है एक पीएन जंक्शन के बीच। ठीक है, क्या है कि जो हमने जो नया काम किया है वो इसलिए किया है ताकि हम इसका जो बैंड विड्थ है वो हम बढ़ाना चाहते हैं। ठीक है, बैंड विड्थ बढ़ाने से क्या होगा कि वो इस एनर्जी, ये जो 1.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इससे कम वाले फोटोन भी को भी वो फोटो करंट में कन्वर्ट करेगा और ज़्यादा वाले फोटोन को भी फोटो करंट में कन्वर्ट करेगा। ठीक है, तो अब देखो भैया इसकी वर्किंग प्रोसेस। हमने क्या किया, पी रीजन लिया, यहाँ पर इंट्रिंसिक है, यहाँ पर एन रीजन है। ठीक है, इसमें क्या है, मेजोरिटी ऑफ होल्स, क्या है, मेजोरिटी ऑफ होल्स, इसमें क्या है, मेजोरिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, अब बात यह है कि ये सिंपली आपका पी एन नहीं होता भैया। यहाँ पर आप जैसे ही इसका आप डायग्राम देखोगे तो वहाँ पर ऊपर एक प्लस लगाया जाता है, इसके ऊपर भी प्लस लगाया जाता है। तो ये बताओ भाई, पी एक तो आपका पी एन होता है, एक आपका दिखा दिया जाता है P N, P plus N plus, क्या डिफरेंस होता है? जो इसमें डिफरेंस होता है वो होता है कि इसमें डोपिंग कंसंट्रेशन ज़्यादा है as compare to this one. ठीक है, वैसे ये जो आपका एन प्लस है इसमें भी डोपिंग कंसंट्रेशन इसके कंपेयर में ज़्यादा है। ठीक है, तो जहाँ भी आपको पी प्लस दिखे और एन प्लस दिखे, उनका सीधा सा मतलब है कि इनकी जो डोपिंग कंसंट्रेशन है वो आपका एक नॉर्मल पी एन जंक्शन होता है उससे ज़्यादा है। ठीक है, तो ये वाले जो होते हैं वो यहाँ पर आपका पी प्लस दिखाया जाता है, यहाँ पर एन प्लस। इसका मतलब है यहाँ पर जो मेजोर मेजोरिटी चार्ज कैरियर है, इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहाँ पर जो होल्स हैं उनकी क्या है, डोपिंग ज़्यादा की गई है। तो जो डोपिंग ज़्यादा की है तो एज यूजुअल क्या होगा, जो होल्स है वो इधर जाएँगे और इलेक्ट्रॉन्स है वो इधर जाएँगे। तो आपके बहुत सारे होल्स यहाँ आ गए और उसी तरह बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ आ गए, बिल्कुल यहाँ पर, ठीक है। इसको क्या कर दिया, न्यूट्रलाइज कर दिया। ये एक रीजन बन गया आपका, यहाँ से यहाँ तक का ये एक रीजन बन गया, ठीक है। पहले तो क्या था, अगर आप सिंपल पीएन जंक्शन लेते तो बिल्कुल छोटा सा एक रीजन बनता था, लेकिन अब क्या चाहते हैं हम, जो हमारा डिप्लीशन रीजन है, जिसको हम वैसे, अ, जो टेक्निकल टर्म में बोलते हैं स्पेस चार्ज रीजन, क्या बोलते हैं, स्पेस चार्ज रीजन, ठीक है। तो ये वाला जो रीजन है वो हम बढ़ाना चाहते हैं, यही वो रीजन है जिसमें क्या होता है, फोटोन इंसिडेंट होता है, ठीक है। तो अब भैया क्या हो गया, यहाँ पर इधर से होल आ गई, इधर से इलेक्ट्रॉन आ गए, ठीक है, जैसा आपके नॉर्मल पीएन जंक्शन में होता है। अब क्या होगा, होल यहाँ से यहाँ आए हैं तो क्या होगा, यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पर एक नेगेटिव चार्ज आएगा, प्लीज करेक्ट मी। यहाँ पर क्या आएगा, देखो भाई इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ जाते तब यहाँ पर क्या आता है, एक पॉजिटिव चार्ज आता है, सही है। ये हमने पढ़ा था कि इलेक्ट्रॉन क्या है, यहाँ से यहाँ आते हैं तो यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज आता है, वैसे यहाँ पर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज, ठीक है। अब दूसरा काम क्या होगा, यहाँ पॉजिटिव है यहाँ पर नेगेटिव है, तो क्या होगा, एक इन इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस होगा। क्या होगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड इंड्यूस होगा और उसकी डायरेक्शन क्या होगी, वो होगी आपके पॉजिटिव टू नेगेटिव। किसकी डायरेक्शन, इलेक्ट्रिक फील्ड, कौन सा, इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। वो इलेक्ट्रिक फील्ड किसकी वजह से इंड्यूस हुए, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज इंड्यूस हुए, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज इंड्यूस हुए, तो क्या होगा, यहाँ पर पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा कुछ इस तरह से, ठीक है। ये जो पूरा रीजन है, इस पूरे रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, ठीक है। अब तक तो हुई ये बात। अब हम क्या करते हैं, इसके अंदर जो नेक्स्ट स्टेप है वो है कि इसमें हम एक वोल्टेज अप्लाई करते हैं, ठीक है। और वो जो वोल्टेज होती है वो होती है आपकी रिवर्स बायस में। किसमें होती है, रिवर्स बायस में। इसका मतलब ये वाला नेगेटिव, ये वाला पॉजिटिव, इस वोल्टेज को बोल दिया हमने we are, reverse voltage. अब भैया बात ये है कि ये हमने क्यों लगाई, वो आपको आगे समझ आएगा, ठीक है। जैसे ही हमने ये लगाया, देखो पहले मैं बता देता हूँ, ये बहुत ज़्यादा लगाना पड़ता है, लगभग आपका 100 वोल्ट से 200 वोल्ट का, सही है। हाँ, तो अब क्या है कि मान लीजिए पहले आपका ये नहीं है, ठीक है, ये नहीं है, तब क्या होगा कि आपका फोटोन इंसिडेंट हुआ, ठीक है, इसके अंदर, इस रीजन के अंदर फोटोन इंसिडेंट हुआ, तो भाई इंसिडेंट होता है, ये जो रीजन है वो है स्पेस चार्ज रीजन, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होगा। क्या होगा, इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट होगा। अब ये वाला जो रीजन है इसके अंदर क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड है तब कौन सी करंट आएगी, सॉरी ड्रिफ्ट करंट, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन है वो ड्रिफ्ट के थ्रू किधर जाएगा, इधर की साइड, पॉजिटिव चार्ज की तरफ, या फिर कह सकते हो एन रीजन की तरफ। वैसे ही जो ये वाला आपका होल है वो किधर जाएगा, वो नेगेटिव चार्ज की तरफ, या फिर जो जहां पर होल कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, ठीक है, मतलब पी रीजन की तरफ, ठीक है। हाँ, अब क्या करते हैं कि हमने जो रिवर्स वोल्टेज अप्लाई की है वो क्या करता है, यहाँ से ये जो होल्स है ये इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेंगे, तो जो आपके ये इलेक्ट्रॉन है ये कुछ इस तरफ शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है। और वैसे ही ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इन होल को अट्रैक्ट करेंगे तो आपके होल्स इधर शिफ्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो जो पहला जो फर्क पड़ेगा वो पड़ेगा कि इसकी विड्थ बढ़ जाएगी, ठीक है, आपके इलेक्ट्रॉन इधर आ जाएंगे, होल्स इधर आ जाएंगे, तो क्या होगा, जो स्पेस चार्ज रीजन है उसकी विड्थ बढ़ गई, पहला काम तो। दूसरा काम क्या है, ये जो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी वैल्यू भी बढ़ जाएगी, सही है ना। ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, देखो पहले तो ये यहाँ यहाँ पे थे, बहुत सारे थे, फिर ये सारे एक साइड चले जाएंगे और ये एक साइड चले जाएंगे, तो जो क्या होगा कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हुआ है तो इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा। अब क्या होगा कि ये इलेक्ट्रॉन ये ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी के साथ जाएगा, ठीक है, क्या होगा, ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी के साथ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है। ये क्या है, जो रिवर्स वोल्टेज जो अप्लाई किया है ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे ही आपका इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हुआ, इलेक्ट्रॉन आपका इधर जाएगा, होल इधर जाएगा, बाद में क्या होता है, अगर यहाँ पर एक लोड रेजिस्टेंस लगा दिया तो क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो यहाँ से लेकर यहाँ तक आपके फ्लो कर जाएंगे, ठीक है। फ्लो कर जाएंगे तो आपकी क्या होगी, इस डायरेक्शन में I P H, एक फोटो करंट क्या हो जाएगी, फ्लो होने लग जाएगी, ठीक है। तो ये था आपका P I N photodiode, ठीक है। सिंपली हमने किया था, एक पी टाइप सेमीकंडक्टर लिया था, एक एन टाइप सेमीकंडक्टर लिया था। बात यह है, याद रखना कि ये यहाँ पर प्लस साइन दिख रहा है, प्लस साइन का मतलब है ये हैवीली डोप्ड है। हैवीली डोप्ड क्यों किया, क्योंकि भैया जो हम बीच में जो इंट्रिंसिक रीजन है, जो हम इसको सैंडविच कर रहे हैं, हमें क्या चाहिए, इस पूरे रीजन के अंदर हमने इलेक्ट्रॉन और होल को भेजना है, पूरे रीजन को हमने स्पेस चार्ज रीजन में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो इसके लिए हमने क्या किया, इसके जो होल और, अ, इसमें इलेक्ट्रॉन की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो ज़्यादा ली है, जो डोपिंग है वो ज़्यादा की है, ठीक है।
ओके, तो भाई आज का जो टॉपिक हो चुका है P I N photodiode. Next में हम पढ़ेंगे एवलांच photodiode.